हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Adarsh gopawat. स्टार्ट करते हैं आज का लेक्चर। आज का लेक्चर होने वाला है Torts के ही एक इम्पोर्टेंट टॉपिक के ऊपर, जो कि होने वाला है trespass and trespass ab initio, अतिचार एवं आरंभतः अतिचार। हम देखने वाले हैं अतिचार किसे कहते हैं एवं आरंभतः अतिचार किसे कहते हैं, इन दोनों के बीच में क्या-क्या अंतर है और इन दोनों का एक-एक महत्वपूर्ण केस वो भी हम देखने वाले हैं। अब तक हम कॉन्ट्रैक्ट, Tort और हिंदू Law के ऊपर काफ़ी सारी वीडियोस बना चुके हैं। उन सभी की प्लेलिस्ट भी आपको इस चैनल पे अवेलेबल मिल जाएगी, तो आप जा करके वो देख सकते हैं। नेक्स्ट किस सब्जेक्ट पे आप अपना, अ, वीडियो चाहते हैं वो भी हमें कमेंट करके बता सकते हैं। 1000 सब्सक्राइबर कंप्लीट होने पर मैं आप सभी लोगों के लिए नोट्स अवेलेबल कराना शुरू कर दूंगा। आप मुझसे अगर कांटेक्ट करना चाहते हैं तो मुझसे इंस्टाग्राम पर कांटेक्ट कर सकते हैं। Thank you. तो शुरू करते हैं आज का लेक्चर। अतिचार एवं आरंभतः अतिचार, ये Tort का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट, अ, टॉपिक है, लेकिन इस पर ज़्यादातर शॉर्ट क्वेश्चन बनते हैं क्योंकि ये इतना लंबा टॉपिक नहीं है, एक छोटी सी वीडियो में कवर हो सकता है और इस पर आंसर भी ज़्यादा बड़ा लिखा नहीं जा सकता, इसीलिए इसे ज़्यादातर शॉर्ट क्वेश्चन के रूप में ही पूछा जाता है। Trespass and trespass ab initio, अतिचार एवं आरंभतः अतिचार। Tort के अंदर आपको ज़्यादातर ये चीज़ का ध्यान रखना है कि आपको हिंदी वर्ड और इंग्लिश वर्ड दोनों याद करने हैं। अगर आप हिंदी मीडियम से हैं तो भी क्वेश्चन में इस तरह से इन्वर्टेड कोमा लगा करके इंग्लिश वर्ड आपको दे दिया जाएगा और कह दिया जाएगा कि इसे क्या कहते हैं। और अगर आप हिंदी मीडियम से हैं और इंग्लिश मीडियम में भी इस तरह से क्वेश्चन आ सकता है, और आप इंग्लिश मीडियम में और सेम हिंदी मीडियम पे हिंदी वाले वर्ड पे ऐसे कोमा लगा करके एक क्वेश्चन आ सकता है। तो आपको हिंदी और इंग्लिश दोनों ही वर्ड का खास ध्यान रखना है। अब बात करते हैं अतिचार के ऊपर। अतिचार कहते किसे? अतिचार जो है अचल संपत्ति के प्रति किया जाने वाला एक मुख्य अपकृत्य है, चाहे वह अतिचार हो चाहे आरंभतः अतिचार हो। ये जो है अचल संपत्ति के प्रति, अचल संपत्ति यानी कि जिसे मूवेबल, मूव नहीं किया जा सकता, जो मूवेबल नहीं है, इमूवेबल चीजों के साथ जो किया जाने वाला एक अपकृत्य है उसे अतिचार या आरंभतः अतिचार कहा जाता है। जैसे कि कोई भूमि है, कोई घर है, कोई फार्म हाउस है, ऐसी कोई भी चीज़ जो, अ, मूव नहीं हो सकती, उसके प्रति किया जाने वाला कोई अपकृत्य जो है वो अतिचार या आरंभतः अतिचार की श्रेणी में आएगा। अतिचार किसे कहते हैं? किसी अन्य व्यक्ति की भूमि पर बिना किसी विधिक औचित्य के प्रवेश करना या उसकी भूमि में किसी प्रकार का हस्तक्षेप करना जो है अतिचार कहलाता है। यानी कि किसी एक व्यक्ति की कोई भूमि है, उस भूमि में बी व्यक्ति ए व्यक्ति की बिना परमिशन के, बिना उससे ज्ञात हुए उसमें प्रवेश करता है या उसकी भूमि में प्रवेश करने के बाद किसी प्रकार की हानि या नुकसान पहुंचाता है या कोई दुर्घटना घटित होती है तो उसके लिए बी व्यक्ति जिम्मेदार होगा। ये जो बी व्यक्ति ने जो कृत्य किया यह अतिचार कृत्य कहलाएगा, अतिचार कहलाएगा, trespass कहलाएगा। इसी के ऊपर एक फेमस केस है एंटिक वर्सेस कैरिंगटन, 1765 का ये केस है। इस केस के अंदर ये निर्धारित हुआ था, इस यह एक लीडिंग केस के रूप में माना जाता है। इस केस के अंदर ये निर्धारित हुआ था कि किसी भी व्यक्ति का, अगर कोई भी व्यक्ति है, उस व्यक्ति की कोई संपत्ति है जो कि अचल संपत्ति है, उस संपत्ति में कोई अन्य व्यक्ति बिना उस व्यक्ति की परमिशन के, बिना उस व्यक्ति की अनुमति के अगर प्रवेश करता है या प्रवेश करके कोई भी किसी भी प्रकार की कोई दुर्घटना होती है या उसमें स्वयं प्रवेश नहीं कर करके किसी अन्य प्रकार से उसके अंदर क्षति पहुंचाता है, उसमें उसका अपकृत्य का दोषी माना जाता है, तो वो जो है अतिचार के अंतर्गत आएगा। ये बात किसमें? एंटिक वर्सेस कैरिंगटन के केस में निर्धारित हुई थी, न्यायालय ने इसे इस केस में निर्धारित किया था। ये तो हुआ अतिचार। अब बात करते हैं आरंभतः अतिचार की, कि आरंभतः अतिचार क्या होता है। आरंभतः अतिचार और अतिचार में काफी समानता है, परंतु थोड़ी सी असमानता है। वे असमानताएं क्या है? किसी व्यक्ति की भूमि में प्रवेश के समय से अतिचार, प्रवेश के समय से अतिचार अगर किया जाता है तो वो है आरंभतः अतिचार कहलाता है। ये प्रवेश के समय से अतिचार क्या है, यानी कि इसे एक समझने के लिए मैं आपको आसान भाषा में बताऊं तो किसी व्यक्ति की जो भूमि है उस भूमि में अगर बिना आज्ञा के, बिना किसी परमिशन के प्रवेश किया जाता है, बिना परमिशन के या बिना आज्ञा के, उसकी बिना जानकारी के बिना प्रवेश किया जाता है, तो वह अतिचार कहलाता है। परंतु किसी व्यक्ति की भूमि जो है, ए व्यक्ति की भूमि या बी व्यक्ति, ए व्यक्ति की आज्ञा से, ए व्यक्ति की परमिशन से अगर इस भूमि में प्रवेश करता है तो यह अतिचार नहीं कहलाता है। परंतु बी व्यक्ति इस ए व्यक्ति की परमिशन से इस भूमि में प्रवेश कर लेता है एवं भूमि में प्रवेश करने के बाद से वो ऐसा कोई कृत्य करता है जिसके कारण कि ऐसा कोई काम करता है जिसके कारण कि इस भूमि को नुकसान हो या इस ए व्यक्ति को कोई नुकसान हो या किसी भी प्रकार का कोई दुरुपयोग हो इस भूमि का, इस इस क्षेत्र का अगर कोई दुरुपयोग होता है बी व्यक्ति के प्रवेश करने के बाद ऐसा कोई कृत्य करने से जिससे इस भूमि का दुरुपयोग होता है, गलत इस्तेमाल होता है, तो वो जो होगा वो आरंभतः अतिचार की श्रेणी में आएगा।
इसे सिंपल समझे तो अतिचार का मतलब है कि बिना किसी पर, बिना परमिशन के किसी व्यक्ति की संपत्ति में, अचल संपत्ति में प्रवेश करना या हस्तक्षेप करना जो है अतिचार कहलाएगा। परंतु प्रवेश करते समय किसी व्यक्ति की आज्ञा ले लेना, यानी कि जिस व्यक्ति की वो संपत्ति उस व्यक्ति की परमिशन से प्रवेश करना और प्रवेश करने के बाद उस भूमि का दुरुपयोग करना, अगर ऐसा कोई कृत्य किया जाता है तो वो आरंभतः अतिचार के अंतर्गत आता है। किसी व्यक्ति की भूमि में प्रवेश के समय से, यानी कि प्रवेश तो उसकी परमिशन से किया, लेकिन प्रवेश के समय से, यानी कि प्रवेश करने के बाद से उसका दुरुपयोग किया गया उसका, तो वह अतिचार कहलाएगा। आर कौन सा अतिचार? आरंभतः अतिचार कहलाएगा। इसका भी एक फेमस केस है। केस क्या है? Six corporation. इसमें क्या हुआ था कि छह बढ़ई थे, छह बढ़ई ने मिल करके एक होटल में गए, एक रेस्टोरेंट टाइप के एक क्षेत्र में गए जहां खाना पीना मिलता था। उन्होंने होटल, होटल सभी के लिए खुला होता है, तो वहां जब वो अंदर गए तो उन्होंने किसी प्रकार का अत्याचार नहीं किया, क्योंकि होटल मालिक की परमिशन होती है कि कोई भी अंदर आ सकता है और खाना खा सकता है। तो इसमें उन्होंने परमिशन के साथ अंदर प्रवेश किया। प्रवेश करने के बाद उन्होंने ढेर सारी रोटियां मंगाई, ढेर सारे ब्रेड मंगाए और उन्हें खाया। ब्रेड खाए, उसके बाद उसी स्थान पर जहां की शराब पीना वर्जित था वहां बैठकर ढेर सारी शराब पी और शराब पीने के बाद उस होटल के मालिक को उन ब्रेड का जो उन्होंने मंगाए थे, ब्रेड कंज्यूम किया था, खाए थे, उनका पैसे देने से भी इनकार कर दिया। तो ऐसी स्थिति में न्यायालय ने उन्हें आरंभतः अतिचार का दोषी माना और यहाँ आरंभतः अतिचार की बात हुई, यानी कि किसी व्यक्ति की परमिशन लेकर के उसकी प्रॉपर्टी में घुसना और उसके बाद उसका दुरुपयोग करना आरंभतः अतिचार है, और बिना परमिशन के किसी व्यक्ति की प्रॉपर्टी में घुसना या हस्तक्षेप करना अतिचार है। आप हमें कमेंट करके बताइए कि आज का लेक्चर आपको कैसा लगा। आपकी कोई क्वेश्चन है तो वो भी आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं। नेक्स्ट किस टॉपिक पर आप वीडियो चाहते हैं ये भी हमें बताएं, और मुझसे कॉन्टैक्ट करने के लिए आप मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हैं। Thank you.